जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज कथा श्रवण करते हैं श्री garg sanhita के Vrindavan khand का नौवें अध्याय का। नौवां अध्याय में है ब्रह्मा जी के द्वारा भगवान श्री कृष्ण की स्तुति। राधे राधे, जय श्री Krishna. ब्रह्मोवाच कृष्णाय मेघवशु मेघवपुषे चपलाम्बराय पीयूषमिष्टवचनाय परात्पराय वंशीधराय शिखिचंद्रक्यान्विताय देवाय भ्रातृसहिताय नमो अस्तु तस्मै। ब्रह्मा जी बोले, मेघ की सी कांति से युक्त विद्युत वर्ण का वस्त्र धारण करने वाले, अमृत तुल्य मीठी वाणी बोलने वाले, परात्पर बंसीधारी, मयूर पीक्ष को धारण करने वाले भगवान श्री कृष्ण को उनके भ्राता बलराम सहित नमस्कार है। श्री कृष्ण, आप साक्षात स्वयं पुरुषोत्तम पूर्ण परमेश्वर प्रकृति से अतीत श्री हरि हैं। हम देवता जिनके अंश और कलावतार हैं, जिनकी शक्ति से हम लोग क्रमशः विश्व की सृष्टि, पालन एवं संहार करते हैं, उन्हें आपने साक्षात श्री कृष्ण चंद्र के रूप में अवतीर्ण होकर धराधाम पर नंद का पुत्र होना स्वीकार किया है। आप प्रधान प्रधान गोप बालकों के साथ गोपवेश से Vrindavan में गोचारण करते हुए विराज रहे हैं। करोड़ों कामदेव के समान रमणीय तेजोमय कौस्तुभधारी श्याम वर्ण पीत वस्त्रधारी वंशीधर व्रजेश राधिकापति निकुंज विहारी परम सुंदर श्रीहरि को मैं प्रणाम करता हूँ। जो मेघ से निर्लिप्त आकाश के समान प्राणियों की देह में क्षेत्रज्ञ रूप से स्थित है, जो अधियज्ञ एवं चैत्य स्वरूप है, जो माया रहित है और जो निर्मल भक्ति तथा प्रबल वैराग्य आदि भावों से प्राप्त होते हैं, उन आदिदेव हरि की मैं वंदना करता हूँ। सर्वज्ञ, जिस समय मन में प्रबल रजोगुण का उदय होता है, उसी समय मन संकल्प विकल्प करने लगता है। संकल्प विकल्प के वशीभूत मन में ही अभिमान की उत्पत्ति होती है और वही अभिमान धीरे धीरे बुद्धि को विकृत कर देता है। क्षण अस्थाई बिजली के समान बदलते हुए ऋतु गुणों के समान, जल पर खींची गई रेखा के समान, पिशाच के द्वारा उत्पन्न किए हुए अंगारों के समान और कपटी यात्री की प्राप्ति के समान जगत के सुख मिथ्या हैं। विषय सुख भोगों से घिरे हुए हैं एवं अलात चक्रवत जलते हुए अंगार को वेग से चक्राकार घुमाने पर जो क्षण अस्थायी वृत्त बनता है उसके समान है।
जैसे वृक्ष न चलते हुए भी जल के चलने के कारण चलते हुए से दिखते हैं, नेत्रों को वेग से घुमाने पर अचल पृथ्वी भी चलती हुई सी दिखती है। Krishna उसी प्रकार प्रकृति से उत्पन्न गुणों के वश में होकर भ्रांत जीव उस प्रकृति जन्य सुख को सत्य मान लेता है। सुख एवं दुख मन से उत्पन्न होते हैं, निद्रावस्था में वे लुप्त हो जाते हैं और जागने पर पुनः उनका अनुभव होने लगता है। जिनको इस प्रकार का विवेक प्राप्त है, उनके लिए यह जगत निरंतर स्वप्नावस्था के भ्रम के समान ही है। ज्ञानी पुरुष ममता एवं अभिमान का त्याग करके सदा वैराग्य से प्रीति करने वाले तथा शांत होते हैं। जैसे एक दिए से सैकड़ों दिए उत्पन्न होते हैं, वैसे ही एक परमात्मा से सब कुछ उत्पन्न हुआ है। ऐसी तात्विक दृष्टि उनकी रहती है। भक्त निर्धूम अग्निशिखा की भांति गुणमुक्त एवं आत्मनिष्ठ होकर हृदय में ब्रह्मा जी के भी स्वामी भगवान वासुदेव का भजन करते हैं। जिस प्रकार हम एक ही चंद्राबिंब को अनेकों घरों में जल में देखते हैं, उसी प्रकार आत्मा के एकत्व का दर्शन करके श्रेष्ठ परमहंस भी कृतार्थ होते हैं। निरंतर स्तवन करते रहने पर भी वेद जिनका महात्म्य के षोडशांश का भी कभी ज्ञान नहीं प्राप्त कर सके, तब त्रिलोकी में उन श्रीहरि के गुणों का वर्णन भला दूसरा कौन कर सकता है। मैं चार मुखों से देवादिदेव महादेव जी, पांच मुखों से तथा हजार मुख वाले शेष जी अपने सहस्त्र मुखों से जिनकी स्तुति सेवा करते रहते हैं, वैकुंठ निवासी विष्णु, क्षीरोदशायी साक्षात हरि और धर्मसुत नारायण ऋषि उन गोलोकपति आपकी सेवा किया करते हैं। आह मुरारे, आपकी महिमा धन्य है। भूतल पर उस महिमा को न मुनिगण जानते हैं न ही मनुष्य ही। सुर असुर तथा चौदहों मनु भी उसे जानने में असमर्थ हैं। ये सब स्वप्न में भी आपके चरण कमलों के दर्शन पाने में असमर्थ है। गुणों के सागर, मुक्तिदाता, परात्पर, रमापति, गुणेश, ब्रजेश्वर श्रीहरि को मैं नमस्कार करता हूँ। तांबुल राग रंजित सुंदर मुख से सुशोभित मधुर भाषी पके हुए बिंब फल के समान लाल लाल अधरों वाले स्मिता हास्य युक्त कुंदल कली के समान शुभ्र दंत पंक्ति से जगमगाते हुए नील अलकों से आवृत कपोलों वाले मनोहर कांति तथा झूलते हुए स्वर्ण कुंडलों से मंडित श्री Krishna की मैं वंदना करता हूँ।
आपका परम सुंदर रूप मनमंथ के मन को भी हरने वाला है। मेरे नेत्रों में सर्वदा मकर कुंड धारी श्याम कलेवर श्री Krishna के उस रूप का प्रकाश होता रहे, जिनकी लीला वैकुंठ लीला की अपेक्षा भी श्रेष्ठ है और जिनके परम श्रेष्ठ मनोहर रूप को देवगण भी नमस्कार करते हैं। उन गोप लीलाकारी गोलोकनाथ को मैं नतमस्तक नवाकर प्रणाम करता हूँ। वसंतकालीन सुंदर कंठ वाले कोकिलादि पक्षियों से युक्त सुगंधित नवीन पल्लव युक्त वृक्षों से अलंकृत सुधा के समान शीतल धीर मंद पवन की कीड़ा से सुशोभित Vrindavan में विचरण करने वाले श्री Krishna की जय हो। वे सदा भक्तों की रक्षा करें। आपके विशाल नेत्र तथा उनकी तिरछी चितवन कमल पुष्पों का मान और झूलते हुए मोतियों का अभिमान दूर करने वाली हैं। भूतल के समस्त रसिकों को रस का दान करती हैं तथा कामदेव के बाणों के समान पैनी एवं प्रीतिदान में निपुण है। जिनकी नखमनियाँ शरद शरद शरतकालीन चंद्रमा के समान सुकर सुरक्त हृदयग्राहिणी गाढ़ अंधकार का नाश करने वाली और जगत के समस्त प्राणियों के पापों का ध्वंस करने वाली हैं तथा स्वर्ग में देवमंडल की जिनका श्री विष्णु एवं हरि की नखावली के रूप में स्तवन करती हैं, मैं उनकी आराधना करता हूँ। आपके पादपदों की सर्वदा बजने वाली श्रीहरि के सैकड़ों किरणों से युक्त सुदर्शन चक्र के समान आकार वाली पैजनियाँ ऐसी हैं जिनसे गोल घेरे के भांति किरणें इस प्रकार निकलती हैं जैसे सूर्य के प्रकाश युक्त रथ चक्र की परिधि हो, अथवा जो आपके पाद पदों की परिधि के समान सुशोभित है। आपकी कमर में छोटी छोटी घंटियों से युक्त दिव्य पीताम्बर जगमगा रहा है। मैं अकिष्ट कर्मा भगवान श्री Krishna आपके उस मनोहर रूप की आराधना करता हूँ। जिनके कांतिमान कसौटी सदृश एवं भृगुपद अंकित विशाल वक्ष स्थल पर लक्ष्मी निवास करती हैं, जिनके गले में स्वर्णमणि एवं मोतियों की लड़ियों से युक्त तथा तारों के समान झिलमिल प्रकाश करने वाले तथा भ्रमरों की ध्वनि से युक्त हीरो के हार हैं, जो सिंदूर वर्ण की सुंदर अंगुलियों से बंसी बजा रहे हैं, जिनकी अंगुलियों में सोने की अंगूठियाँ सुशोभित हैं, जिनके दोनों हाथ द्विजों को दान देने वाले चंद्रमा के समान नखों से युक्त एवं कामदेव के वन के कदम्ब वृक्षों के पुष्पों की सुगंध से सुवासित है, जिनकी मंद गति राजहंस की भांति सुंदर है, जिनके कंधे गले तक ऊंचे उठे हुए हैं, उन श्री हरि की मेघमाला का मान हरण करने वाली मनोहर काकुल का मैं स्मरण करता हूँ, जो स्वच्छ दर्पण की भांति निर्मल सुखद नवयौवन की कांति से युक्त मनुष्यों के रक्षक तथा मणिकुंडलों एवं सुंदर घुंघराले बालों से सुशोभित हैं, श्री हरि के सूर्य तथा चंद्रमा की भांति प्रभा से युक्त है, उन दोनों कल कपोलों का मैं स्मरण करता हूँ, जो सुवर्ण तथा मुक्ता एवं वैदुरी मणि से जटिल लाल वस्त्र का बना हुआ है, जो कामदेव के मुख पर कीड़ा करने वाले संपूर्ण सौंदर्य से विलासित है, जो अरुण कांति तथा चंद्र एवं करोड़ों सूर्यों के समान प्रभा संपन्न है और मयूर पिक्ष से अलंकृत है, श्री Krishna के उस मुकुट को मैं नमस्कार करता हूँ, जिनके द्वार देश पर स्वामी कार्तिकेय, गणेश, इंद्र, चंद्र एवं सूर्य की ही भांति नहीं है, सूर्य की भी भांति नहीं है, जिनकी आज्ञा के बिना कोई निकुंज में प्रवेश नहीं कर सकता, उन जगदीश्वर श्री कृष्ण चंद्र की मैं आराधना करता हूँ। ब्रह्मा जी इस प्रकार भगवान श्री Krishna का स्तवन करके पुनः हाथ जोड़कर कहने लगे, जगत के स्वामी, मैं आपके नाभि कमल से उत्पन्न हूँ। अतएव जिस प्रकार माता अपने पुत्र के अपराधों को क्षमा कर देती है, उसी प्रकार आप भी मेरे अपराधों को क्षमा कर दे। व्रजपते, कहाँ तो मैं एक लोक का अधिपति और कहाँ आप करोड़ों ब्रह्मांडों के नायक। अतएव व्रजेश मधुसूदन देव, आप मेरी रक्षा करें। जिनकी माया से देवता, दैत्य एवं मनुष्य सभी मोहित हैं, मैं मूर्ख उनको अपनी माया से मोहित करने चला था। गोविंद, आप नारायण हैं, मैं नारायण नहीं हूँ। हरि, आप कल्प के आदि में ब्रह्मांड की रचना करके नारायण रूप से शेष साई हो गए। आपके जिस ब्रह्म रूप तेज में योगी प्राण त्याग करने जाते हैं, बाल बालघातनी पुतना भी अपने कुल सहित आपके उसी तेज में समा गई। माधव, मेरे ही अपराध से अपने गोवत्स एवं गोबालकों का रूप धारण करके वनों में विचरण किया, अतएव भी आप मुझको क्षमा करें। गोविंद, पिता जैसे पुत्र का अपराध नहीं देखता, वैसे ही आप भी मेरे अपराध की अपेक्षा करके मेरे ऊपर प्रसन्न हो। जो लोग आपके भक्त न होकर ज्ञान में रति करते हैं, उनको क्लेश ही हाथ लगता है। जैसे भूसे के लिए परिश्रम पूर्वक खेत जोतने वाले को भूसा मात्र प्राप्त होता है। आपके भक्ति भाव में ही निद्रारत रहने वाले अनेकों योगी, मुनि एवं ब्रजवासी आपके प्राप्त हो चुके हैं। दर्शन और श्रवण दो प्रकार से उनकी आपकी में रति होती है, किंतु अहो, श्रीहरि की माया के कारण उनके प्रति मेरी रति नहीं हुई। ब्रह्मा जी ने यूं कहकर नेत्रों से आंसू बहाते हुए उनके श्री Krishna के पाद पदों में प्रणाम किया तथा सारे अपराधों को क्षमा करने के लिए भक्तिभाव से श्री Krishna से फिर निवेदन करने लगे। मैं गोपकुल में जन्म लेकर आपके पाद पदों की आराधना करता हुआ सुगति प्राप्त कर सकूं, इसका व्यतिरेक न हो। भगवान शंकर आदि हम इंद्रियों के अधिष्ठाता देवगण ने भारतवासी एवं इन गोपों की देह में स्थित होकर एक बार भी श्री Krishna के दर्शन कर लिया, अतः हम धन्य हो गए। श्री Krishna आपके माता पिता एवं गोप गोपियों का तो कितना अवर्णनीय सौभाग्य है जो व्रज में आपके परिपूर्ण रूप का दर्शन कर रहे हैं। संपूर्ण विश्व का उपकार करने वाले, मुक्ताहार धारण करने वाले, विश्व के रचयिता, सर्वाधार लीला के धाम, रवि तनिया यमुना में विहार करने वाले, कीरा परायण श्री Krishna चंद्र का अवतार ग्रहण करने वाले प्रभु मेरी रक्षा करें। ऋषिकुल रूप सरोवर के कमल स्वरूप नंद नंदन राधापति देव देव मदन मोहन वज्रपति गोकुलपति गोविंद मुझे माया से मोहित की रक्षा करे। जो व्यक्ति श्री Krishna की प्रदक्षिणा करता है उसको जगत के संपूर्ण तीर्थों की यात्रा का फल प्राप्त होता है। वह आपके सुखदायक परात्पर लोको लोक नामक लोक को जाता है। नारद जी कहने लगे, लोकपति लोकपितामह ब्रह्मा ने इस प्रकार सुंदर Vrindavan के अधिपति गोविंद का स्तवन करके प्रणाम करते हुए उनकी तीन बार प्रदक्षिणा की और कुछ देर के लिए अदृश्य होकर गोवत्स तथा गोप बालकों को वरदान देकर लौट जाने के लिए अनुमति की प्रार्थना की। तदंतर श्रीहरि ने नेत्रों के संकेत से उनको जाने का आदेश दिया। लोक पितामह ब्रह्मा भी पुनः प्रणाम करके अपने लोक को चले गए। राजन, इसके उपरांत भगवान श्री Krishna वन से शीघ्रतापूर्वक गोवत्स एवं गोबालकों को ले आए और यमुना तट पर जिस स्थान पर गोपमंडल विराजित थे उन लोगों को लेकर उसी स्थान पर पहुंचे। गोवत्सों के साथ लौटे हुए Krishna को देखकर उनकी माया से विमोहित गोपों ने उतने समय को आधे क्षण जैसा ही समझा। वे लोग गोवत्सों के साथ आए हुए श्री Krishna से कहने लगे, आप शीघ्रता से आकर भोजन करें। प्रभु, आपके चले जाने के कारण किसी ने भी भोजन नहीं किया। इसके उपरांत श्री Krishna ने हंसकर बालकों के साथ भोजन किया और बालकों को अजगर का चमड़ा दिखाया। तदंतर बलराम जी के साथ गोपों से घिरे हुए श्री Krishna वत्स वृंद को आगे करके धीरे धीरे व्रज को लौट आए। सफेद चितकबरे, लाल पीले, धूम्र एवं हरे आदि अनेक रंग और स्वभाव वाले गोवत्सों को आगे करके धीरे धीरे सुखद वन से गोष्ठ में लौटते हुए गोप मंडली के बीच स्थित नंद नंदन की मैं वंदना करता हूँ। राजन, श्री Krishna के विरह में जिनको क्षण भर का समय युग के समान लगता था, उन्हीं के दर्शन से उन गोपियों को आनंद प्राप्त हुआ। बालकों ने अपने अपने घर जाकर गोष्ठों में अलग अलग बछड़ों को बांधकर अघासुर वध एवं श्री हरि द्वारा की हुई आत्मरक्षा के वृत्तांत का वर्णन किया। इस प्रकार श्री Garg संहिता में श्री Vrindavan खंड के अंतर्गत ब्रह्माजी द्वारा भगवान श्री Krishna की स्तुति नामक नवम अध्याय पूरा हुआ। धन्यवाद।